नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं मकर लग्न की kundli में यदि केतु नवम भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं मकर लग्न की kundli में कन्या राशि का केतु किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न से गिनेंगे एंटी क्लॉकवाइज तो आएगा नौवां भाव, नवम भाव। नवम भाव जो हमारे भाग्य, पिता, हमारे घर के बुजुर्ग लोगों को, हमारी धार्मिक प्रतिष्ठा की बात करता है। जब यहाँ कन्या राशि में केतु बैठते हैं तो कन्या राशि एक पृथ्वी तत्व राशि है जो संग्रह की बात करता है, धर्म संबंधी संग्रह लाता है। लेकिन जब यहाँ केतु आ जाता है तो फिर व्यक्ति को इन विषयों से अलगाव की स्थिति आती है। अकेला केतु यहाँ अच्छे परिणाम सामान्यतः नहीं देता है। लेकिन अगर बुध के साथ बैठा हो, shani के साथ बैठा हो, शुक्र के साथ, हालांकि नीच का होता है शुक्र इस राशि में, फिर भी कुछ प्राप्तियां जीवन में कराने वाला होता है अगर शुक्र का नीच भंग हो जाए। जैसे शुक्र यहां बैठा है, लग्न से केंद्र में बुध आ जाए तो फिर नीच भंग हो जाता है। तो उसके लिए हम मैं कोशिश करूं, आप आ, आ, कोशिश कीजिए कि आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जो ग्रहों का गणित वाला प्लेलिस्ट है वहाँ ज़रूर जाएं, जहाँ आपको ये सारी बातें समझ में आएँ, जहाँ ग्रह का नीच भंग कैसे निकाला जाता है, विपरीत राजयोग कौन सा है, या नीच भंग राजयोग कैसा है, राजयोग साधारण क्या है, उन सब में अंतर पता होना चाहिए। तो जो हमारा टेक्निकल वाला पार्ट है जो सभी लोगों को समझ में नहीं आता है, हालांकि भृगु सरल पद्धति सभी के लिए, कोई भी अपनी kundli उठाए और अपने ग्रह के फल को जान ले, लेकिन जो उसमें कुछ गूढ़ चीज़ें हैं कि कैसे वो राजयोग बन रहा है, कैसे वो विपरीत, उसके लिए आपको ग्रहों का गणित वाले प्लेलिस्ट को जरूर देखना चाहिए। क्लियर? तो हम अभी फिलहाल केतु अकेले पर जोर दे रहे हैं, तो ये डिटैच कर देता है व्यक्ति की इमेज ऐसी आती है कि भाई धर्म को मानने वाला नहीं, ये नहीं मानता, धर्म के प्रति उदासीन व्यक्ति है। अब यही प्रवृत्ति कई बार फायदा भी दे देती है। अब जैसे मान लीजिए सपोर्टिव राशि में बैठा होता केतु, यहाँ नौ नंबर में केतु, तो कहता है ये धर्म को ज्यादा दिखावे की दृष्टि से नहीं देखता है, धर्म को मानता है, लेकिन खाली वो जो एक्सपोज करता है वही प्रवृत्ति सही है, वो वो इसके मन में इस प्रकार का विचार नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा, दोनों ही प्रवृत्ति में केतु अपने ही नजरिए से काम कर रहा है, लेकिन एक में सामाजिक दृष्टि से अच्छा माना जा रहा है, एक में बुरा माना जा रहा है। व्यक्ति का अपने पिता के साथ ज्यादा संवाद नहीं होगा, पिता से दूरियां बन जाती हैं। हालांकि पिता की पर्सनालिटी शांत स्वभाव बुध के आ, कन्या राशि से प्रभावित है, बुध का इंटेलिजेंट फेस माना जाता है कन्या राशि को, लेकिन फिर भी वो पिता से ज़्यादा संवाद नहीं रखेगा केतु के अकेले बैठे के प्रभाव के कारण। घर के बुजुर्गों को ज़्यादा सम्मान नहीं देता।
उसके जीवन में अगर कहीं जैसे मान लीजिए इस घर का स्वामी इसके साथ संबंध बनाता है, हालांकि सूर्य और बुध आपस में एक दूसरे के मित्र माने जाते हैं, लेकिन अगर जैसे बुध यहाँ बैठ जाए अष्टम भाव में, और तो फिर ये माना जाता है कहीं ना कहीं आदमी की जो धार्मिक प्रतिष्ठा है उसको ठेस पहुंचती है। क्लियर हो गया? तो ये एक यानी नैतिकता पर भी आपके एक प्रश्न प्रश्न चिन्ह उठाया जा सकता है कि भाई ये नैतिक मूल्यों को नहीं मानता है, अपने से बारहवें होकर बैठा हुआ है अष्टम भाव में, और केतु डिटैचमेंट लाने वाला है, तो वो सांसारिक दृष्टि से अच्छे फल देने वाला नहीं होगा। हम ज़्यादातर लौकिक दृष्टि की बात करते हैं तो लौकिक फलों को ही हम ज़्यादा महत्व तवज्जो देते हैं। हम मरने के बाद वाला जो पार्ट है, हालांकि हम सब मोक्षा के लिए धरती पर आए हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि 90% लोग मोक्षा वाले पार्ट के लिए कुंडलियां देखते हैं। सभी लोग जो हमें मोक्षा से इनफैक्ट दूर करता है उसी विषय को लेकर कुंडली देखते हैं। तो बड़ा मतलब हैरान करने वाला तरीका है कि भाई हमारा जो मेन लक्ष्य है इन सबका धरती पर आने का वो है परम शांति। लेकिन कुछ कुंडलियां ऐसी भी हैं जहां पर सांसारिक प्राप्तियां भी हैं और मोक्षा भी है। अब राजा जनक है जैसे, अगर उस प्रकार की विचारधारा हो तो व्यक्ति के जीवन में मोक्षा वाला पार्ट भी बली है और व्यक्ति के जीवन में सांसारिक सुख सुविधाएं भी हैं। सांसारिक सुख सुविधाएं देखते हैं चतुर्थ से, जो मोक्षा की नींव भी कहा जाता है। तो अगर चतुर्थ का जो मालिक है वो स्वग्रही हो जाए, मजबूत अवस्था में हो, तो फिर यही उसके मोक्ष का भी और यही उसके सांसारिक सुखों का कारण बनता है। और द रेयर कॉम्बिनेशन है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो बहुत अच्छा है। इस हिस्से में भी दिक्कत आ सकती है, जंघा वाला पार्ट, थाई बोन, फीमर कमजोर हो सकता है उसका। यहां से गिनते हैं एक दो तीन चार पांच। ये दृष्टि ज्यादा बुरे परिणाम नहीं देते, आदमी का पराक्रम बढ़ाने वाला होता है। केतु का प्रथम भाव में अगर मकर राशि में दृष्टि है तो, हालांकि चश्मा वगैरह चढ़ सकता है, कोई निशान हो सकता है सर पर, लेकिन वैसे सेरेब्रम को शांत रखेगा, बुद्धि को शांत रखने का कार्य करेगा। पांच छह सात आठ नौ, नौवीं दृष्टि से ये आपके पंचम भाव को कमजोर करता है। तो पढ़ाई में बाधाएं, काउंसलिंग में समय पर सीट ना मिल पाना और पाचन कमजोर करना, संतान प्राप्तियों में समस्या या डिले करना। शुक्र भी अगर कमजोर है तो कई दफा ऐसी स्थिति में संतान नहीं भी होती है।
हालांकि केतु की यहां बैठने का ज्यादा बुरा परिणाम देखने में आता है, बट दृष्टि का भी फल आपको काउंट करना ही है। तो इन पृथ्वी तत्व राशियों में केतु ज्यादा अच्छे परिणाम देने में सफल नहीं हो पाते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।